चिकन पॉक्स या यूं कहें कि छोटी माता या यूं कहें कि चेचक, ये सब चिकन पॉक्स के ही नाम हैं। चिकन पॉक्स एक गंभीर बीमारी होती है। इस बीमारी में व्यक्ति के शरीर पर दाने निकल आते हैं और उन दानों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है और यह दाने इतने खतरनाक होते हैं कि इन दानों में पस पड़ने लगता है और धीरे-धीरे यह दाने फफोले का रूप ले लेते हैं और यह चिकन पॉक्स के दाने धीरे-धीरे हाथ पैर पर निकलते हैं, फिर चेहरे पर निकलते हैं और इस तरह से पूरे शरीर पर निकल आते हैं, जो कि देखने में भी एक बहुत भयानक लगते हैं। चिकन पॉक्स के दाने इतने खतरनाक होते हैं कि चिकन पॉक्स ठीक होने के बाद भी चिकन पॉक्स के जो दाने होते हैं वह शरीर पर रह जाते हैं और वह पूरी तरीके से नहीं जा पाते और पूर्ण रूप से खत्म होने में बहुत ज्यादा समय ले लेते हैं। तो आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि आखिर चिकन पॉक्स होता क्या है और इस चिकन पॉक्स की बीमारी को और चिकन पॉक्स के दानों को हम आखिर कैसे ठीक कर सकते हैं। तो मेरा नाम है ताहिर सैफी और आप देख रहे हैं medical health education YouTube channel. चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। चिकन पॉक्स, जिसे लोग छोटी माता और चेचक के नाम से भी जानते हैं, चिकन पॉक्स एक वेरिसेला जोस्टर वायरस के कारण होता है और यह वायरस उन लोगों पर जल्दी अटैक करता है जिन लोगों का इम्यून सिस्टम लो होता है, यानी कि जिन लोगों के अंदर प्रतिरक्षा प्रणाली कमजोर होती है उन लोगों के ऊपर यह वायरस बहुत जल्दी अटैक कर देता है और चिकन पॉक्स की यह गंभीर बीमारी जल्दी हो जाती है। वेरिसेला जोस्टर वायरस जब हमारे शरीर में एंटर होता है तो यह चिकन पॉक्स का संक्रमण कर देता है। चिकन पॉक्स होने के समय कुछ सिम्टम्स भी दिखाई देते हैं व्यक्ति में, जैसे कि उसके शरीर पर दाने निकल आते हैं और उन दानों में बहुत ज्यादा खुजली होने लगती है, बहुत ज्यादा दर्द होने लगता है और धीरे-धीरे यह दाने एक फफोले का रूप ले लेते हैं जिनमें पस पड़ने लगता है और इनमें बेहद ही जलन होने लगती है और व्यक्ति को इन दानों के साथ-साथ भूख में कमी, सिर दर्द, बुखार का बना रहना, ये सब लक्षण भी दिखाई देते हैं। वेरिसेला जोस्टर वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भी बहुत आसानी से फैल सकता है। तो जिस व्यक्ति को चिकन पॉक्स हुआ है या वह व्यक्ति चिकन पॉक्स से संक्रमित है तो उस व्यक्ति से उचित दूरी बनाना बहुत जरूरी होता है। अब बात करते हैं चिकन पॉक्स के ट्रीटमेंट के बारे में, लेकिन उससे पहले आपको कुछ टिप्स को फॉलो करना बहुत जरूरी है जिससे आप अपने आप को एंड दूसरों को भी चिकन पॉक्स से बचा सकते हैं। तो सबसे पहले करना क्या है कि अगर आपको चिकन पॉक्स हुआ है तो आप एक क्वालिफाइड डॉक्टर को दिखाएं, क्योंकि बहुत से लोग आज भी इस भ्रम में जीते हैं कि यह कोई माता का असर है या ये कोई बुरे कर्मों का फल है। तो इस भ्रम में बिल्कुल ना रहें, एक क्वालिफाइड डॉक्टर को अवश्य दिखाएं। एंड आज भी बहुत से ऐसे लोग हैं, बहुत से ऐसे अनएजुकेटेड लोग हैं जिनमें क्या होता है कि व्यक्ति को अगर चिकन पॉक्स हो जाता है तो उसको खाना खाना खिलाना बंद कर देते हैं और कमरे में बंद कर देते हैं और झाड़ा लगवाते हैं, पता नहीं क्या-क्या करवाते रहते हैं। तो ये सब एक मिथ है, इन सबसे बचना चाहिए। इस बीमारी को बीमारी समझना चाहिए और एक अच्छे डॉक्टर को दिखाना चाहिए जिससे इस गंभीर समस्या से छुटकारा मिल सके। तो यदि आपको चिकन पॉक्स हुआ है तो आप एक हवादार कमरे में रहें और हल्के और ढीले कपड़े पहनें एंड जो आपके शरीर पर दाने निकले हैं उन दानों को खुजाने से बचें, उनको नोचने से बचें एंड जितना हो सके अपनी चीज़ों को अपने पास ही सीमित रखें, किसी दूसरे व्यक्ति से शेयर ना करें जिससे कि आपका इन्फेक्शन किसी दूसरे व्यक्ति को ना हो। एंड जितना जल्दी हो सके आप एक क्वालिफाइड डॉक्टर को दिखाएं। डॉक्टर आपकी इस परेशानी को देखते हुए अगर आपको इस परेशानी की वजह से बुखार है तो आपको एंटीपायरेटिक मेडिसिन दे सकता है एंड आपको खुजली है तो आपको खुजली की दवा दे सकता है। एंड चिकन पॉक्स का जो ट्रीटमेंट होता है जिसमें कि एंटीवायरल मेडिसिन दी जा सकती हैं, वह पूरा कोर्स आपको दे सकता है और आप बिल्कुल अच्छे से ठीक हो सकते हैं। तो बेहतर होगा कि आप एक क्वालिफाइड डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। आई होप आप समझ चुके होंगे। अगर कुछ भी इसके रिगार्डिंग आपको पूछना है तो आप हमसे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye and be safe.